हेलो अबरिवन, वेलकम टो स्टड़ी सर्विस चैनल, तो आज की वीडियो में आज जो हम बात करेंगे वो पटवारी एक्जाम के बारे में बात करेंगे तो आप लों का जो paper था, वो आप लों का easy to moderate paper था, ज़्याद़े tough पेपर नहीं था अगर आप लोग बात करें तो हमाचल अर देश आप लोग का easy आया वो था almost जो आप लोग का a डी है, हिंडि में आप लोग को बता देता हूँ कहां से ली गई थी तो आप लोगं का जो JVT और DLT का जो एंटरेंस पेपर हुआ था इसमें से यह आई हुई थी आपकी हिंदी जो आप लोगं का math था total आप लोगं का CVSC board का पूछा गया था CVSC के अगर आप 6, 7 और 9 और 10 के book देखें तो almost सारे question आप लोगं को बहां पे मिल सकते हैं ठीक है जब आप लोगं का math था है math में आप लोगं के एक या दो question गलत भी दिये गए हैं वो भी आप लोगं ने ध्यान देना है बाकी almost जितना भी आप लोगं का paper था काफी easy paper था ज्यादे tough paper नहीं था plus two level में अगर आप लोगं का paper बिल्कुल सही paper था तो question के बात करते हैं जितने भी student में साथ जुड़े हैं एक expected answer की है आप लोगं के साथ तो अगर इसमें से कोई question गलत होगा तो साथ में comment करते रहना ठीक है तो आप लोगं को ने ध्यान देना है final answer की आप लोगं की जल्दी आ जाएगी question है आप लोगं का ये समस्या अतियंत कठिन है इसमें अतियंत क्या है आप लोगं का तो आप लोगं को पता होना चाहिए C इसका बिल्कुल सही option आएगा पर बिशेशन ओके बेदो की रचना किस भाशा में होई है तो बैदिक संस्कृत इसका answer हो सकता है बट मुझे first and second में next question की तरब चलें देव जमा आले ये कौन सी संदी होती है आप लोगं की तो फॉर्थ का आप लोगं का फिप्था आप लोगं का question है तो ये आप लोगं की देर की संदी कहलाएगी देव जमा आले ओके next question है आधा तीतर आधा बटेर होना का अर्थ क्या होता है आप लोगं क आधा तीतर आधा बटेर होना तो यह आप लोग का बे मेल और बे धंगा बिलकुल सही आप लोग का option आएगा बे मेल और बे धंगा next question की और चलें 7th question है हमारा तो 7th question हमारा जो है वो है आप लोग का महा रिशी का संदी बिशेद इसमें से क्या होगा तो महारिशी का जो संदी बिशेद होगा वो महा जमारिशी होगा तो इनमें से शुद बाक्य आप लोग ने मताना है 8th question जो आप लोग का है शुद बाक्य बताईए तो आपका शुद बाक्य C ही होगा या गाय का असली दूद है नेक्स आप लोग का question है जो कला निधी का प्रायवाची क्या होता है आप लोग का तो कला निधी का प्रायवाची होता है वो B बिल्कुल सही है 9 का B आएगा समुद्र की आग के लिए अप्युक्त क्या है समुद्र की आग के लिए अप्यूक्त आप लोंका है वर्डवानल okay, C, इसका बिल्कुल सही है 11th question की तरफ चलें, तो धर्मा धर्म समास है, तो धर्मा धर्म आप लोंका किसका समास होता है, मेरे हिसाब से यह दवंध समास होता है, बट फिर भी आप लोग कर देख सकते हैं इसका क्या अंसर होगा मेरे हिसाब से दवंद होगा तो दाउट है मुझे अगर कोई और ऑप्षन होता है तो आप लोगं बहुत चतुर है में परिवेशन है तो इसमें आप का जो है वो परिवेशन आएगा 13 का बी ए बिल्कुल सही है जंकम का बिलोम आप लों का क्या होगा तो 14 का आप लों का स्थावर होगा बिल्कुल सही इसका राइड अंसर है 15 कोश्टन की तरफ चलते हैं तो अपनाना करिया किस से वनी है तो अपनाना करिया जो आप लों की ब गीता मंद मंद मुस्कुरा रही है इसमें मंद मंद आप आपको क्या है तो 17 का आप लोगं का ऑप सकता भी हो सकता है भी बिल्कुल सही होगा बट एवर में ही तोड़ा हरोट है भट मेरे आप लों का बिल्कुल सही, next question की तरफ चरए जो आप लों का है, नेक्स कोशन 20 हे, आप लों का 20 आप लों का सो रठा होगा, ठीक है, तो next इसके बाद आप लों का होगा, पन का परत्याई कौन सा है, तो 21 जो आप लोंग का होगा इसमें आप लोंग का बड़ पन B और D में मुझे थोड़ा डाउट है वाट मेरे इसका B होना चाहिए इसका अंसर ठीक है ध्यान रखना है कटोर के लिए आप लोंग का कौन सा है 22 है जवाब लोंग का तो कटोर के लिए आप लोंग का परुश या पोरुश इसमेमे आप लों кा परुश हो सकता है आप लों का तो इसमें ऐसमें थोड़ डाउट है A और C में तो प्लीज किसी को सही पता है तो वह एक्जेक्ट बता देना wow next question आप लों का है 23rd course course पर पानी बले चार course पर बानी में किस परिवरतन की और इशारा किया गया है आप लोगं का तो 23rd जो आप लोगं का है तो पानी स्वाद और बोली के शब्दों के बारे में कहा गया है तो 23rd जो आप लोगं का है वो D इसका बिल्कुल सही है तो 24 question है तो 24 question है इसमें आप लोगं को तो simple सी बात पता है कि लोगीआ बाशा कहलाता है 25 कोश्चन है अभाई बाप समास का उधारन है तो अभाई बाप समास का उधारन आप लोगा भर पेट कहलाता है बिल्कुल सही है next question आप लोगा 26 question आप लोगा चलता है English यहाँ से आप लोगा की start हो रही है तो English की जब हम बात करते हैं तो English है जो आप लोग की पहला ही question आप लोग का 26 है, vocation, तो vocation का पहला क्या होगा, तो पता है सबको vocation आप लोग का C, बिल्कुल इसका सही होगा, next question है, imperious आप लोग का क्या कहलाएगा, 27 का, 27 का जो right answer आप लोग का होगा, वो proud कहलाएगा, आप लोग का 27 का A आएगा, next question है, आप लोगं का 28 she will have been served food is in तो 28 जो आप लोगं का है इसका क्या answer आएगा तो यह आप लोगं का 28 का आपका D आएगा future perfect tense है 29 question आप लोगं का है तो she the lesson is too difficult तो यह आप लोगं का आएगा A बिल्कुल सही है next question है हमारा 30 a word or law no longer is used is called तो 30 है आप लोगं का 30 का आपका जो अंसर आएगा वो B आएगा outdated okay outdated इसका बिल्कुल सही है next question है 31 I love my book so much so I so that I cannot part of them तो part आप लोगं का क्या आएगा 31 जो आप लोगं का होगा part from them ठीक है part of नहीं part from them 32 question आप लोगं का है choose the word that is spelled correctly 30 आप लोगं का जो है 33rd question आप लोगं का है इसका जो right answer आप लोगं का आएगा 33rd का वो क्या आएगा आप लोगं बताएंगे मुझे 33rd आप लोगं का जो आएगा वो बिल्कुल सही होगा next question की तरफ चलते हैं next question आप लोगं का है 34th question 33rd question okay 33rd 33rd question आप लोगं का है और एक पीछे जो आप लोगं का अंसर है इसमें यह B नहीं होगा इसका मेरे साब से इसका राइड अंसर आप लोगं का A आएगा B नहीं होगा ठीक है next question की तरफ चलें 33rd आप लोगं का question है 33rd question है he-1 8% तो इसका आएगा answer A ठीक है इसका अंसर B बिल्कुल सही है next question 34rd choose the correct synonyms of audacity तो यह आप लोगं के क्या आएगी 34rd जो आप लोगं का है तो इसका right answer आप लोगं का आएगा teacher suggested to the student they should start a lesson तो इसका बिल्कुल सही answer D आएगा next question आप लोगं का है he said to his teacher good night sir तो इसमें क्या कर रहा है वो बिश कर रहा है तो इसका answer A आएगा 37 का A बिल्कुल सही है next question है इसे हमारा 38 question है 38 का जो right answer आप लोगं का आएगा prohibit जो होता है आप लोगं का C इनके बिल्कुल सही है then थो आप लोगं का 40 question है तो इसका right answer होता है amusing के amusing इसका बिल्कुल सही है next question है intermittent जो आपनां का होता है 41 तो इसका जो आपनां का है Cardinal तो Cardinal आपनों को बताहिए यह simple सी बात है 43 का आप लोगं का chief होता है जो cardinal होता है आप लोगं का head होता है हमेशा तो इसका right answer यह आएगा next question है 44 तो 44 का जो right answer आप लोगं का आएगा वो D आएगा he deals in stationary he deals in stationary बिल्कुल सही है next question है 45 question है tiger was killed dash the hunter तो 45 का जो right answer आएगा वो आएगा किसके दुवारा मारा गया hunter शिकारी के दुवारा next question 46 है he is weak dash chemistry तो 46 जो answer है वो B आएगा in आएगा इसका answer बिल्कुल सही है next question है choose the right sentence तो 47 question है kalidas is the sex bear of India तो 47 का a बिल्कुल सही है next question है be reach safe sound which part इसमें तो डाउट है आप लोग इसको देख लेना मुझे ठीक है next question आप लोंगा 49 question आप लों choose the correct gender of fox तो ये काफी अच्छा question था आप लोंगों ने देखा ही होगा हर जगा इस question को देखने को मिलता है तो इसका right answer आप लोंगा big son आएगा young one sheep क्या कहलाती है आप लोंगी young one sheep आप लोंगी lamb कहलाती है तो 50 का right answer आप लोंगा B आएगा तो math की तरफ चलते है math के question आप लोंगे ठीक थे ज़्यादे tough question नहीं थे 51 question आप लोंगा जो होगा 210 question है आप लोंगा 51 तो 51 question की जब हम बात करते हैं तो पहले question का क्या right answer आएगा तो पहला question जो आप लोंगा है इसका right answer आएगा आप लोंगा B 210 इसका बिलकुल सही है ठीक है 210 इसका बिलकुल सही answer होगा और इसमें कुछ question गलत में है मैं आप लोंग आएगा ये भी बिल्कुल सही है 53rd question है आप लोगं का 53rd question का right answer ये सबसे easy question आया हुआ था free के number थे इसका right answer आप लोगं का one ही आएगा next question है 54 question इस question में ये doubt है आप लोगं को मैं बता देता हूं ये question गहां से गलत है इसमें जो right answer आप लोगं का आएगा तो श्रिया की जो present age 10 आएगी तो और जो आप लोगं का दूसरा है दूसरा लड़का अर्जुन है इसकी जो age आएगी वो 12 year आएगी ठीक है तो मेरे हिसाब से इसमें थोड़ा मुझे doubt लग रहा है कि present age अगर आप इसकी find out करते हैं तो इसका right answer 10 or 20 में आना चाहिए था बट यहां पे 10 or 12 नहीं centimeter square नहीं होगा राइट अंसर इसका दी आएगा centimeter में है because हमें centimeter square में नहीं बोल रख़ता है तो centimeter ही इसका answer रहाा है ध्यान रखना थाulा 55-100 अप लोगं का है 56 कोस्टन आप लोगं का है तो 56 कोन जो आप लोगं का है इसका right answer आप लोगं का c आएगा बिलकुल सही है आप लोगं का next question है 57 question यहां पर थोड़ा एक मिना 57 जो question आप लोगं का है 57 का जो right answer आप लोगं का आएगा वो क्या आएगा 57 का right answer आप लोगं का one आएगा यह बिल्कुल सही होगा next question की चल दें आप तो 58 question है आप लोगं का if the radius of square 2d by 3 तो इसका क्या answer आएगा तो इसका right answer जो आप लोगं का है वो a होगा 58 का right answer a है okay next question है 59 if the sum of two consecutive number तो इसमें आप लोगं के smaller number बताना था smaller number आप लोगं का जो आएगा 59 का वो b आएगा because इसका जो दो number निकल के आएगे एक आपका 34 आएगा और एक 32 आएगा तो 32 smaller है आप लोगं का तो यह बिल्कुल सही है 60 question जो आप लोगं का है 60 question में आप लोगं का जो right answer आएगा वो b आएगा 65 बिल्कुल सही है next question है 61 आप लोगं का तो 61 जो आप लोगं का है इसका right answer आप लोगं का b आएगा यह भी बिल्कुल सही अंसर आएगा next question की तरफ चलें तो 62 question है 62 question में भी थोड़ा doubt है इसमें आप लोंका जो right answer आना था वो 5.01 यह answer था ठीक है बड़ यहां पे आप लोंका right answer B ही माना जाएगा बिल्कुल सही अगर किसी ने B लगाया है 63rd question आप लोंका यह question थोड़ा सा गलत है इस question में थोड़ा मुझे भी doubt लग रहा है यह question में मुझे थोड़ा doubt है 63rd में right answer इसका बैसे यह आएगा बट इन थोड़ा इसका अंसर में थोड़ा गलत दिया हुआ है तो D answer इसका आएगा बिल्कुल गलत है ठीक है 64 question आप लोंका है इसका B answer आएगा 64 question है जो आप लोंका है इसमें minus 7 divided 21 y 3 तो इसका answer आप लोग मुझे बता सकते हैं क्या answer इसका आप लोंका होगा तो 64 का जो answer है वो आप लोंका minus 13 y 3 minus 13 y 3 बिल्कुल सही है next question 65 है किसी लंब रिती तो इसका क्या आएगा तो 65 question का D आएगा मेरे साब से इसका जो answer आएगा 2310 बिल्कुल सही exact answer होगा इसका तो 66 question आप लोंका है 66 question का जो right answer आप लोंका है भो है आप लोगं का वो होना चाहिए 66 इसका राइट अंसर a आएगा मेरे साइट से d होना होना चाहिए 900 900 होना चाहिए इसका अंसर और यह आप लोग देख सकते हैं किसी का 360 भी आ रहा होगा बट मेरे साइट इसका 900 होना चाहिए نیکס इसकासन है 67 सेवन आप लोंका तो इसका राइड अंसर आप लोंका सी बिल्कुल सही है 68 कोश्चन है आप लोंका 68 कोश्चन जो आप लोंका है इसका क्या राइड अंसर है इसका राइड अंसर ए आएगा 36 69 कोश्चन है आप लोंका इसमें आप लोगो ने घनमुल गयात करना था क्यूब उठाएगा वो वन इन्टू वन वाई सिक्स आएगा बिल्कुल सही है सेवंटी कोश्चन की तरफ चलें तो इसका राइड अंसर आएगा बी एक गाउं की जन संक्या 5000 या दो परसंट की बढ़ रही है तो इसका अंसर आप लों का दो परसंट की इसाप से ये बढ़ रही है हर वश तो दो साल के लिए बोली है तो आप लों का इसमें चलेगा चक्कर विदी ब्यास वाला फॉर्मूला ठीक है तो 5202 इस दा राइड चैंसर 500 गरत होगा ठीक है 71 कोशन आप लों का आता है जैसे ही तो 71 कोशन की हम बात करते हैं तो इसमें आपने लगूतम 15 नीब उता लिए फकी आप लों की क्या होगी 46 लों क्या की होगी लों की सेवन टीटू का आएगा 60 इसका विल्कुल सही होगा लकुतम उतां की इसकी 60 ही आएगी, 73 ये तो बिल्कुल सही है 2 की पावर 0, 3 की पावर 0, 3 की पावर, ये टिक है 73 तो इसका तो 1 आएगा, किसी की पावर 0 होगी, तो 1 ही होता है 74 question आप लोगं का है, इसका राइड अनसर, आप लोगं का क्या आएगा 74 का आप लोगों का राइट अंसर आएगा 0.2 बिल्कुल सही है ठीक है Next question है 75 का आप लोगों ने percentage बतानी थी तो इसका राइट अंसर 35% आएगा बिल्कुल सही Next question आप लोगों का चलता है यहां से computer के दिमाग को क्या कहा जाता है तो आप लोगों को तो पता ही है कि computer का जो दिमाग कहलाता है वो आप लोगों का जो होता है वो क्या कहलाता है वो CP होता है Central unit जो आप लोगों का होता है ठीक है इसका आप लोगों ने ध्यान रखना है इसका बिल्कुल सही अंसर आप लोगों का 78 तो इसका राइड अंसर आएगा आप लों का भागमल सोथा ठीक है भागमल सोथा तो पहली रेल आप लों की कब चली थी कल ही मैंने आप लों को ये कोश्चन करवाए हुए थे 79 के तो इसका राइड अंसर आप लों का A आएगा भुकंप का मुख्य कारण आप लों का क्या ह होता है 80 का तो 80 का होता है आप ग्लों का tectonic force जो होती है आप लों की 80 का सी आएगा माचल परदेश उच ने आयानले कि स्थापना कब हुई थी कल ही question आप लों को मैंने बताये थे यह वाले तो 81 का जो राइड अंसर आप लोगं का आएगा वो आएगा D ठीक है 26 जनवरी 1971 नेक्स कोश्चन की तरफ चलें शुश्क बर्फ आप लोगं की क्या होती है तो 82 का राइड अंसर आप लोगं का C आएगा जो आप लोगं की solid carbon dioxide होती है यह होती है ठीक है 83 स्वर्मंडल का सबसे गरम गरे है आप लोगं का कौन सा होता है तो 83 का आप लोगं का आएगा A बुध नेशनल अकैडमी ओफ अग्रिकल्चर रिसर्च एन ए अर्म आप लोगं की कहां पिस्तित है तो 84 का बिल्कुल सही है है दराबाद में है दान्तों के सबसे बाहरी परत को क्या कहा जाता है कल कोश्चन हुआ था ये वाला ठीक है साइंस के कोश्चन में मैंने करवाया हुआ था 85 का जो राइड अंसर आप लोगं का आएगा इनेमल बिल्कुल सही है प्राचिन गंतों में शिवाली को क्या आप लोग कहते थे 86 आप लोगं का ए आएगा मेनाक परवत कुफरी जीवन और कुफरी जोती दो किसमी है किसकी है बिल्कुल इजी कोश्चन आप लोगं का पूचा गया था काफी कोश्चन जो मैंने कल आप लोगं को करवाय थे पर वह था दो दिन पहले चनानी नाश्री ओके 89 का आप लोगं का राइट अंसर आएगा वो ए आएगा ठीक है नेक्स कोश्चन की दरब चलें तो शेंग टेंग कर्शम जल विद्यूत पर योजरा आप लोगं की किस नदी पे स्थित है तो यह आप लोगों ने बताना था इसका राइट अंसर 19 का एट ए आएगा 90 का ए बिल्कुल सही है संस्कित भाषा में ब्याकरण की रचना किस ने की थी तो आप लोग पता है पाणी ने की थी इसकी रचना ठीक है नेक्स कोश्चन खाने के पैकेट पर भूरा या लाल निशान खाने की किस विशेशता को बताता है 93 है आप लोग का तो इसका आप लोग कह सकते हैं कि जो हमारा 93 कोश्चन है इसका जो राइट अंसर आप लोग का होगा वो क्या होगा तो 93 का आप लोग का अंसर होगा शाकाहारी और मासाहारी बिल्कुल सही है 94 है आप लोगガ कालंदी किस नदी का नाम है आप लोग metals का 94 तो मैंने कल आप लोग उसे कोशिण पूचा हुआ था बीब कुछे में बच्चों ने अंसर भी दिये थे 97 है भारत का कौन सा अस्थान लिटी लहाँ सा कल ही कोश्चन ये आप लों का हुआ था तो 97 का आप लों का जो अंसर आएगा वो आप लों का कहेंगे आप धरम शाला ठीक है सारे कोश्चन आप लों को करवाए थे लों का लों का चोटी आंथ होगा बीशप जल दिवसा आप लों का कब मनाए जाता है तो 99 का एए अंसर आएगा 22 मार्च को मनाए जाता है और इसके बार लास कोश्चन पत्तों का हरा रंग किस तत्तव के कारण होता है तो 100 कोश्चन का राइड असर आपका कलॉरोपी नहीं होता है बिल्कुल सही है तो जितने भी स्टूडन है अल्दा वेस्ट वाल अफियो जितने भी स्टूडन है प्लीज अपने मार्क्स मुझे कोमेंट बॉक्स में बताना और मेरिट के बारे में हम बात करेंगे बाद मे कितनी जा सकती है अभी एक्सपेक्टिट में किसी को कुछ नहीं बता सकता बट मेरे इसाब से जिसे साब साब पिपर था तो 85 प्लस जनर्र की मेरिट जा सकती है बड़े राम से ठैंकि सो मच मिलते है नेक्स वीडियो में आप लोग के साथ और आप लोग एलाइड की तिया और सकता będę कि rasp sweets के साथ जूड़े रही है कॉपरेटिव की तैयरी कर रहे हो तो स्टैय सर्विस के साथ जूड़े रही है ठैंक यू मच मिलते हैं नेक्स वीडियो में आप लुए था, ठैंक यू